Good morning class LKG subject है बच्चों आपका हिंदी कर्सिव। तो इसमें आपका है पेज नंबर थर्टी थ्री, इसको ओपन कर लीजिए, page number thirty three, okay. और इसमें है आपके तीन अक्षर वाले शब्द, ओके। यहाँ देख रहे हैं आप तीन अक्षर वाले शब्द, वाक्य रचना, ठीक है। वाक्य किस तरीके से पढ़ा जाता है, लिखा जाता है, इसमें दिखाया गया है, बताया गया है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए चित्र भी बनाए हैं और आपको शब्द भी यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है ना। बतख देख रहे हैं, तो ये रमन है, ठीक है ना। इनमें से कोई भी रमन लीजिए, रमन नाम का लड़का है। रमन क्या कह रहे हैं, दूसरे बच्चे को कह रहा है, और ये बतख है तो क्या कह रहा है वो, ध्यान से सुनिए, रमन बतख पर नज़र रख। ये क्या कह रहे हैं इसको, रमन बतख पर नज़र रख। ये बतख है, इन पे नज़र रख, ठीक है ना। रमन रमन बतख बतख पर पर नजर नजर रख रख, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे भी इसको लिखना है, ठीक है ना। आप तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो ब्लैंक्स लाइन है यहाँ पे भी आपने क्या कर, करना है, रमन बतख पर नज़र रख, ठीक है ना। तो इसी तरीके से पेज आप कंप्लीट कर दोगे। और अगला देखिए इसमें पेज नंबर थर्टी फोर है, इसको ओपन कर लीजिए, पेज नंबर थर्टी फोर। ये लड़का है गगन, कौन है, गगन, और उसकी मम्मी है। तो उसकी मम्मी क्या बता रही है गगन को, गगन सबक समझ कर पढ़, ठीक है। जो उसको टॉपिक है उसको समझ कर पढ़, जिसको पढ़ रहे हैं ना उसको कह, कह रही हो कि सही से पढ़। तो देखिए यहाँ पे गगन गगन सबक सबक समझ समझ कर कर पढ़ पढ़। फिर आपने ट्रेस करके इसको लिखना है। और नीचे जो बच्चों ये ब्लैंक्स लाइन दी गई है तो यहाँ पे भी आप क्या लिखेंगे, रमन सॉरी गगन सबक समझ कर पढ़, गगन सबक समझ कर पढ़, ठीक है ना। जैसे जैसे आप लिखेंगे, आपको जब इसको ट्रेस करेंगे, इसके ऊपर पेंसिल चलाएंगे, तो आपने साथ साथ इसको क्या करना है, पढ़ना भी है, ठीक है ना। साथ साथ इसको क्या करना है, पढ़ना भी है और लिखना भी है, ठीक है। तो आज है बच्चों आपका page number thirty three and page number thirty four. तो थर्टी थ्री में आपका क्या है, रमन बतख पर नज़र रख, और थर्टी फोर में है गगन सबक समझ कर पढ़, ठीक है ना। तो जिस तरीके से यहाँ पर लिखा गया है आपने भी इसी तरीके से इनको ब्लू लाइन के अंदर लिखना है।